नमस्कार साथियों, इस वीडियो में हम समझेंगे कि manovigyan ka ashay क्या होता है और इसका विकास किस तरह से हुआ। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ लिखा हुआ है कि मनोविज्ञान यानी psychology पहले दर्शन शास्त्र की एक शाखा माना जाता था और यह शब्द यानी कि psychology दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है। यहाँ पर दोनों शब्द लिखे हुए हैं। पहला शब्द है साइकी और दूसरा शब्द है लोगस। साइकी का आशय है सोल या आत्मा और लोगस का अर्थ है स्टडी, जिसको हम हिंदी में अध्ययन या विवेचन कहते हैं। तो हम psychology शब्द से यह आशय निकाल सकते हैं कि यह आत्मा के अध्ययन या विवेचन का विज्ञान है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि आत्मा का अध्ययन या विवेचन, ये जो शाब्दिक अर्थ है इसके अनुसार मनोविज्ञान का अर्थ हुआ आत्मा के संबंध में अध्ययन करने वाला एक विषय, जिसको हम मनोविज्ञान या psychology कहते हैं। प्राचीन दार्शनिकों ने, जिनमें अरस्तु तथा प्लेटो का नाम अधिक प्रसिद्ध है, ने इन्हीं शाब्दिक अर्थों के आधार पर मनोविज्ञान को आत्मा के अध्ययन का विषय माना था। आपको याद रखना है कि अरस्तु और प्लेटो जो दार्शनिक थे, उन्होंने मनोविज्ञान को आत्मा के अध्ययन का विषय माना था, परंतु प्राचीन दार्शनिकों द्वारा दी गई यह परिभाषा की अब उपादेयता नहीं रही है। क्यों नहीं रही, हम इसके बारे में आगे देखेंगे। यहाँ पर आपको चार चित्र दिखाई पड़ रहे हैं। यह सुकरात का चित्र है, यह प्लेटो का, यह अरस्तु का और यह सिकंदर का चित्र है। इनको हमने बाएं से दाहिनी ओर गुरु शिष्य संबंध आधार पर व्यवस्थित किया है। अधिकतर छात्रों को गुरु शिष्य याद करने में समस्या रहती है, यानी कि वे यह याद नहीं कर पाते कि कौन किसका शिष्य या कौन किसका गुरु था। तो यहाँ पर सुकरात, प्लेटो, अरस्तु और सिकंदर को हमने सेट किया है, इनके चित्र को सेट किया है और इनके नाम यहाँ पर हमने लिख दिया है और इनके नाम के प्रथम अक्षरों को हमने यहाँ पर लिखा है एस पी ए एस। इससे आप याद रख सकेंगे कि कौन किसका शिष्य था। S for Socrates, P for Plato, A for अरस्तु और एस फॉर सिकंदर। ये आपको याद रखना है। इसको हम एस पास भी कह सकते हैं। एस पास, एस यानी एस से सुकरात, पी से प्लेटो, ए से अरस्तु और एस से सिकंदर। यानी कि सुकरात के शिष्य प्लेटो थे, प्लेटो के शिष्य अरस्तु थे और अरस्तु के शिष्य सिकंदर थे। ये सभी यूनानी दार्शनिक थे।
सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में कुछ विद्वानों ने साइकी का अर्थ मन बताया, मन यानी माइंड, और कहा कि मनोविज्ञान की विषय वस्तु मन है। तो इस प्रकार psychology का अर्थ हुआ मन का अध्ययन करने वाला विज्ञान। यहाँ पर साइकी का आशय मन बताया गया और लोगस का अर्थ मैंने अभी आपको अध्ययन या स्टडी बताया था। तो इस प्रकार psychology का आशय उनके अनुसार क्या हुआ, मन का अध्ययन करने वाला विज्ञान हुआ। यहाँ पर लिखा भी है कि इस शाब्दिक अर्थ के अनुसार मनोविज्ञान का अर्थ हुआ मन के संबंध में अध्ययन करने वाला एक विषय। फलस्वरूप सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान मन के अध्ययन का विषय माना गया। मनोविज्ञान की यह परिभाषा लगभग 1870 तक सर्वमान्य रही। इस समय भी यह दर्शन शास्त्र की एक शाखा मानी गई। यानी कि मनोविज्ञान जो है 1870 तक दर्शन शास्त्र की एक शाखा मानी गई। जिन मनोवैज्ञानिकों ने मनोविज्ञान को मन का विज्ञान माना, उनके अंतर्गत लिबनिज, हॉब्स, लॉक, कांट और ह्यूम थे। इन परिभाषाओं में मुख्यतः दो तरह के दोष पाए गए थे, यानी कि आत्मा का विज्ञान जो मनोविज्ञान को माना गया था और मन का विज्ञान, यह भी जब मनोविज्ञान को माना गया तो उसमें मुख्य रूप से दो तरह के दोष पाए गए। कौन-कौन से दोष हम देखते हैं। प्रथम दोष तो यह था कि आत्मा या मन अमूर्त वस्तु है, अमूर्त यानी कि वह हमें दिखाई नहीं देती, इसे न तो देखा जा सकता है और ना ही सुना जा सकता है। इसका अध्ययन वैज्ञानिक रूप से संभव नहीं है और इस पर कोई प्रयोग भी नहीं किया जा सकता। दूसरा जो दोष था वह यह था कि मनोविज्ञान को मन या आत्मा का विज्ञान मान लेने से उसकी विषय वस्तु अस्पष्ट ही बनी रहती है। तो इस प्रकार से मुख्य रूप से यहाँ पर दो दोष थे, कौन-कौन से, जिनकी चर्चा हमने अभी किया। तो इस कारण क्या हुआ, मन को बाद में न तो आत्मा का विज्ञान माना गया और ना ही मन का विज्ञान माना गया। आगे देखते हैं, यहाँ पर आपको एक चित्र दिखाई पड़ रहा है। यह चित्र विल्हेम वुंट का है। ये जर्मनी के चिकित्सक, दार्शनिक और प्राध्यापक थे। इन्हें आधुनिक मनोविज्ञान का जनक माना जाता है। आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि विल्हेम वुंट को आधुनिक मनोविज्ञान का जनक माना जाता है। किसको आधुनिक मनोविज्ञान का जनक माना जाता है? विल्हेम वुंट को। अठारह सौ उन्यासी में इन्होंने जर्मनी के लिपजिग विश्वविद्यालय, जिसको अब कार्ल मार्क्स विश्वविद्यालय कहा जाता है, में मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला की स्थापना की। किन्होंने स्थापना की मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला की? विल्हेम वुंट ने। कब किया? अठारह सौ उन्यासी में।
इसके बाद जो है मनोविज्ञान के क्षेत्र में जो प्रयोग थे उनकी संख्या में धीरे-धीरे वृद्धि हुई। फलस्वरूप मनोविज्ञान का संबंध दर्शन शास्त्र से धीरे-धीरे कम होता गया और मनोविज्ञान की विषय वस्तु धीरे-धीरे आत्मा या मन न रहकर मानसिक क्रियाएं यानी कि जो मेंटल एक्टिविटीज़ होती हैं वे हो गई, या चेतन अनुभूति जिसको हम कॉन्शियस एक्सपीरियंसेस कहते हैं हो गई। तो ये आपको याद रखना है। इस परिभाषा को मानने वाले मनोवैज्ञानिकों को संरचनावादी कहा गया। प्रश्न आता है कि संरचनावादी मनोवैज्ञानिक हम किन्हें कहेंगे, तो आपको याद रखना है कि जिन्होंने मनोविज्ञान को मानसिक क्रियाओं या चेतन अनुभूतियों का विज्ञान माना उन्हें संरचनावादी कहा गया। फिर से बता देते हैं, संरचनावादी मनोवैज्ञानिक किन्हें कहते हैं? जिन्होंने मानसिक क्रियाओं यानी कि मेंटल एक्टिविटीज़ या चेतन अनुभूतियों को यानी कि कॉन्शियस एक्सपीरियंसेस को मनोविज्ञान की विषय वस्तु मानते हैं, उनको संरचनावादी कहा जाता है। इसमें विल्हेम वुंट और टिचनर प्रमुख थे। ये दो मनोवैज्ञानिकों के नाम आपको याद रखना है। ये संरचनावादी मनोवैज्ञानिक थे। दूसरे शब्दों में यदि हम कहें तो यहाँ पर लिखा हुआ है जो मैंने अभी आपको बताया कि जिन मनोवैज्ञानिकों ने मानसिक क्रियाओं या चेतन अनुभूतियों को मनोविज्ञान की विषय वस्तु माना वे संरचनावादी कहलाए। मैंने अभी आपको बता दिया। इन मनोवैज्ञानिकों के अनुसार मनोविज्ञान चेतन अनुभूति या तात्कालिक अनुभूति के अध्ययन का विज्ञान है। चेतन अनुभूति या तात्कालिक अनुभूति किन्हें कहेंगे? यहाँ पर लिखा हुआ है, इनका आशय संवेदना यानी कि सेंसेशन, कल्पना यानी कि इमेजिनेशन, प्रतिमा यानी इमेज और भाव यानी फीलिंग से होता है। ये सभी मानसिक क्रियाएं हैं जो कि चेतन अनुभूति या तात्कालिक अनुभूति कहलाती हैं। संरचनावादियों की इस परिभाषा में भी अनेक दोष पाए गए। प्रमुख दोष यह बताया गया कि चूंकि चेतन अनुभूति के प्रयोगात्मक स्वरूप की व्याख्या नहीं हो पाती, इसलिए यह चेतना का विज्ञान नहीं है। दूसरे शब्दों में यदि हम कहें तो जिन मनोवैज्ञानिकों ने यह बताया या यह प्रतिपादित किया कि मनोविज्ञान चेतना का विज्ञान नहीं है, उन्होंने मनोविज्ञान को किसी अन्य तत्व का विज्ञान कहा। ये कौन सा तत्व था, इसकी चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे। जय हिंद।